अगर जॉय की बैटरी वारंटी के अंदर ख़राब हो जाती है, मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ। सो, ये प्रॉब्लम तो मैंने भी फेस की है, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ, लेकिन T V S I cube कभी मत लेना। दोस्तों स्वागत है आप सबका इस Sunday special Q N A series के एक और नए एपिसोड में। और पिछले बार की तरह इस बार भी बहुत सारे comment आए हैं और उन कमेंट्स में से जो क्वेश्चन है उनके आंसर्स मैं आज आपको देने की कोशिश करूँगा। सो, ये एपिसोड तो बेसिकली संडे को आना था, लेकिन कुछ रीजंस की वजह से ट्यूसडे को आ रहा है, लेकिन अगली बार से ऐसा नहीं होगा, हर संडे को सुबह ही ये वीडियो आ जाएगा, क्यू एन ए सीरीज़ का एपिसोड आ जाएगा। सो, चलिए फिर आज का जो एपिसोड है वो स्टार्ट करते हैं। बहुत सारे comment है और ये भी एपिसोड में कोशिश करूँगा कि 10 से 15 मिनट तक ही रहे, ज़्यादा बड़ा भी नहीं और ज़्यादा छोटा भी नहीं। तो भी चलिए बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर पहला comment पढ़ते हैं, ज़रा इसका रिप्लाई देना, अगर जॉय की बैटरी वारंटी के अंदर ख़राब हो जाती है तो बैटरी रिप्लेस होके आने में कितना टाइम लगता है? सो, इसका आंसर है 10 से 15 दिन या फिर मैक्सिमम 20 दिन। 10 से 20 दिन तक बैटरी रिप्लेस होके आ जाती है अगर आपकी ख़राब हुई है और अगर आपने वारंटी क्लेम कर ली है, वारंटी के अंदर है, आपने रिप्लेस करवाई है, तो 10 से 20 दिन, 20 दिन मैक्सिमम तक हो जाता है बैटरी रिप्लेस होके। उसके बाद वो पूछते, मुझे आज बैटरी दिए हुए करीब एक मंथ हो गया हो रहा है, सुनवाई नहीं हो रही है, कोई सुनवाई नहीं हो रही। एजेंसी में बात करता हूँ तो कहते हैं कोई अपडेट आएगी तो बताएगा। ओके, तो इनकी बैटरी ख़राब हो चुकी थी, इन्होंने रिप्लेस की, एक महीने से ज़्यादा हो गया, फिर भी इनको कोई भी जवाब नहीं आ रहा है एजेंसी या फिर कंपनी की तरफ से। सो यहाँ पर एक हेल्पलाइन नंबर शो हो रहा होगा, आप इस पर कॉल करके देख सकते हो कंपनी वाले क्या बोलते हैं। और अगर इससे भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही तो आप इंस्टाग्राम पर आ जाइए, मेरा ये आईडी है इंस्टाग्राम का, मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूँगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कीजिए, मैं आपको एक नंबर दूंगा, उस पर आप कांटेक्ट कीजिए, उनसे बात करिए, वो आपको डिटेल में समझाएंगे कि अब आपको क्या करना चाहिए या फिर क्या हो रहा है। क्योंकि वो जो मैं आपको नंबर दूंगा वो मैंने जहाँ से EV लिए उनका नंबर मैं आपको दे दूंगा, एजेंसी एजेंसी वालों का, तो वो आपको अच्छे से समझा पाएंगे। क्योंकि मैंने बैटरी रिप्लेस करवा ये कभी एक्सपीरियंस नहीं किया हुआ है, तो उनको कैसा पता रहता है। तो आप आ सकते हो इंस्टाग्राम पर, अगर आपके पास इंस्टाग्राम नहीं है तो ये है मेरा जीमेल आईडी, आप मुझे मेल भी कर सकते हो डायरेक्ट, मैं आपको वहाँ से कॉन्टैक्ट डिटेल शेयर कर दूँगा। सो यहाँ पर फर्स्ट comment हमारा कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट comment की तरफ। सो नेक्स्ट comment भी उन्हीं का है और वो उनमें कह रहे हैं, मैं जॉय की ग्लोब ली थी। ओके, उन्होंने जॉय की ग्लोब मॉडल लिया था, 3 साल की वारंटी थी, बट वो बैटरी 1-2 साल के बीच में ख़राब हो गई। मैंने एजेंसी में बात की तो वो लोग कंप्लेन दर्ज की, तो उन्होंने कंप्लेन दर्ज की, आज करीब एक मंथ हो गया है, बैटरी की कोई अपडेट नहीं आई, कोई ठीक से बात नहीं कर रहा है, कब तक आएगी। तो बताओ बैटरी रिप्लेस करने का प्रोसेस क्या है जॉय का, कितना टाइम लगता है एक्सचेंज होके बैटरी आने में। तो सबसे पहले मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ कि रिप्लेस करने का प्रोसेस क्या है। सो प्रोसेस बेसिकली ये है कि अगर आपको बैटरी में मतलब जो भी प्रॉब्लम है, आ, कम रेंज दे रही है या फिर धुआँ निकल गया या फिर जो भी प्रॉब्लम है, आप एक बार प्रॉब्लम भी नीचे comment करके बता देना कि क्या प्रॉब्लम हुई थी, आपने क्यों रिप्लेस की, क्यों एक्सचेंज की। सो जो भी प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम होने के बाद हम जाते हैं एजेंसी वालों के पास जहाँ से हमने EV ली थी, वहाँ पर वो चेक करते हैं कि सही में बैटरी ख़राब है या फिर सही है। अगर उनको भी प्रॉब्लम लग रहा है बैटरी में और अगर बैटरी वारंटी पीरियड में है तीन साल के अंदर, आपको ये भी बता देता हूँ कि जॉय कंपनी के जो जितने भी मॉडल्स है EV है टू व्हीलर, उनके ऊपर आपको तीन साल की वारंटी मिलती है अनलिमिटेड किलोमीटर पर। जी हाँ दोस्तों, आ, मैंने बाकी जगह पूछा था जैसे मैं एम्पियर की मैग्नस या फिर बाकी जितने भी है ओला की एम्पियर पे आ, तीन साल की या फिर और में बीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी है, I think तीन साल की है। और ओला पर तो आपको बताइए आठ साल या फिर और में अस्सी हज़ार किलोमीटर जो भी पहले होता है वो वहाँ तक आपकी वारंटी ख़त्म हो जाती है। लेकिन Joy Ebike में ऐसा नहीं है, आपको मिलती है तीन साल की वारंटी अनलिमिटेड किलोमीटर पर। तो आप समझ ही रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ, अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिलती है या फिर तीन साल की। सो यहाँ पर अगर उनमें कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो वो चेक करते हैं और उनको भी अगर प्रॉब्लम लगी है, मतलब प्रॉब्लम है अगर बैटरी में, तो वो <clears throat> एक एप्लीकेशन करते हैं मतलब कंपनी को कि बैटरी रिप्लेस का या फिर एक्सचेंज का या फिर रिपेयर का, जो भी सही लगे वो। और फिर कंपनी वालों की तरफ से डिलीवरी मतलब बॉय आता है, जो भी कुरियर सर्विस आती है और वो बैटरी लेके जाती है, उसमें लगते हैं चार पाँच दिन। और उसके बाद कंपनी में जाके बैटरी रिपेयर होना है तो रिपेयर होती है या फिर वापस नहीं लाना है तो वापस उधर से आ जाती है, उसमें भी पाँच से दस दिन लग जाते हैं या फिर चार से पाँच दिन लगते हैं उधर रिपेयर होने में या फिर उसका जो प्रोसेस होने में, और वापस रिटर्न आने में पाँच चार से पाँच दिन लगते हैं। मतलब टोटली पंद्रह दिन का ये समय लगता है रिप्लेस करने का, एक्सचेंज करने का बैटरी को। और पंद्रह और अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है बीच में तो मैक्सिमम बीस दिन तक ये बैटरी रिप्लेस होके आ जाती है। यही इसका प्रोसेस और यही इसका टाइम। सो कितना टाइम लगता है बता दिया मैंने, दस से पंद्रह दिन। तो अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई तो आप मुझे, मैंने आपको पहले ही कहा कि मैसेज कर सकते हो, मैं आपको एक नंबर दूंगा, आप उधर से पूछ सकते हो जो भी आपको पूछना है। उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट comment की तरफ। तो ये कह रहे हैं सर मेरी बाइक का ऑटोमेटिक मीटर रीसेट हो जाता है, बहुत परेशान हूँ, प्लीज़ हेल्प।
सो, ये प्रॉब्लम तो मैंने भी फेस की है पर्सनली, बहुत परेशान हो जाता है आदमी जब ऐसा किसी के साथ होता है। आ, मेरे साथ भी ये हुआ है, मतलब जब मैंने EV ली थी उसके मतलब जब ली थी तभी से ये प्रॉब्लम शुरू थी मेरे EV में कि क्या हो जाता था <clears throat> सौ पचास पाँच सौ साठ छः सौ किलोमीटर हो जाते थे। पहली बार ऐसा हुआ छः सौ किलोमीटर हो गए और अचानक से मेरी ओडोमीटर का जो रीडिंग है वो ज़ीरो हो गया, मतलब फिर से ज़ीरो से अब स्टार्ट होने लगा। सो एक बार ऐसा हुआ, उसके बाद दो बार हुआ और तीन बार हुआ। फिर मैं गया सर्विस सेंटर और ये जितने भी प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ या फिर बताने की भी कोई ज़रूरत नहीं, मैंने इसको इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाया है, यहाँ पर उस वीडियो का लिंक आ रहा होगा, ये उसका थंबनेल आप जाके देख सकते हो। सो मैंने उसमें पूरी प्रॉब्लम बताई है कि क्या प्रॉब्लम आई थी, कैसे स्टार्ट हुई और फिर कैसे मैंने उनको उनसे बात की और क्या हुआ। तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि क्या हुआ। आ, ये ऐसा हो रहा था प्रॉब्लम, बार बार वो रीडिंग ज़ीरो हो रहा था ओडोमीटर का, तो इसकी वजह से मैंने उनको दिखाया। तो उन्होंने क्या किया, पहले फ़ोटो निकाली रीडिंग की और उन्होंने बोला कि अब अगर ज़ीरो होगा तो उसके बाद आना, उसके बाद फिर से हम कंफर्म कर लेंगे कि मीटर ज़ीरो असली सच्ची में हो रहा है या नहीं। फिर एक बार ज़ीरो हुआ, फिर मैं वहाँ पर उनके पास गया। सो उन्होंने फिर डायरेक्ट मीटर को निकाला, चेक किया। उसके बाद उन्होंने चेक किया तो सब सही था, उन्होंने फिर से लगा दिया वही मीटर और मैं चलाया। उसके बाद फिर ज़ीरो हुआ मीटर। सो फिर मैं वापस गया उनके पास और दिखाया मीटर रीडिंग ज़ीरो हो गया है मीटर का। फिर उन्होंने वो निकाला और चेंज करके नया लगा दिया और उन्होंने ये बताया कि ये मीटर में एरर था, मतलब फॉल्ट था, प्रॉब्लम थी, फॉल्ट था मीटर में, इसलिए ये बार बार ज़ीरो हो रहा था। सो आपके भी मीटर में एरर मतलब फॉल्ट होगा कुछ। आ, क्या होता है कि जो रीडिंग होता है ओडोमीटर का वो आपके डैशबोर्ड में जो मीटर है वो जो उसमें सेव रहता है। तो अगर उसमें कई कई बार लूज़ कनेक्शन हो जाता है या अंदर से ही कंपनी की तरफ से ही सो डिफेक्टिव पीस आ जाता है कोई, तो उसकी वजह से वो बार बार ज़ीरो ज़ीरो हो जाता है। तो इसलिए आपको मीटर चेंज करना पड़ेगा। और अगर आपकी EV वारंटी पीरियड में, मतलब एक साल के अंदर आपकी EV है अभी, सो आपका ये जो काम है ये फ्री में हो जाएगा, ये वारंटी पीरियड में फ्री में काम हो जाएगा आपका। और अगर नहीं है तो उसके आपको चार्जेस लग सकते हैं। सो आए मुझे लगता है कि आपके वारंटी पीरियड में होगा तो आप चेंज कर लीजिएगा सर्विस सेंटर जाके, मतलब जहाँ से आपने EV ली थी वहाँ पर जाके। उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट comment की तरफ। भाई मैं जॉय का वोल्फ लेने वाला हूँ, क्या अच्छी है, लेना चाहिए? सो, अगर ये कम ये, ये सवाल आप मुझे दो साल दो साल नहीं एक साल या फिर छः महीने पहले पूछते तो मैं आपको कहता कि हाँ ले लो, बहुत ही अच्छी है। लेकिन ये सवाल आप मुझे अब पूछ रहे हो तो अब मेरा जो नज़रिया है, वो जो तरीका है देखने का EV की तरफ, वो बदल गया है टोटली। क्यों? क्योंकि अब जो है कंपटीशन में बहुत सारे न्यू मॉडल्स, न्यू कंपनियां आ गई है जो आपको जॉय के अलावा मतलब जॉय से भी अच्छे आपको फीचर्स और सब कुछ दे रही है। जैसे कि बात कर लेते हैं ओला की, अभी उन्होंने आपने देखा कि प्राइस कम कर लिया है। उनकी जो बेस मॉडल है दो किलो वाट का, ओला एक्स टू किलो वाट, वो आपको मिल रहा है एट्टी एट्टी नहीं सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ में। और अगर उसका इंश्योरेंस गिंश्योरेंस पकड़ ले तो अराउंड एट्टी थाउजेंड रुपीज़ में आपको वो मिल जाएगा। सेवेंटी थाउजेंड उसकी एक्स शोरूम प्राइस है, एट्टी थाउजेंड में आपको घर पे आ जाएगा स्कूटर। सो, आपको एट्टी थाउजेंड में वो मिल रहा है ओला का टू किलो वाट का, और वो भी फिजिकल की वाला है, मतलब उसको उसमें सॉफ्टवेयर गिफ्टवेयर कुछ नहीं है, तो आपको प्रॉब्लम भी नहीं आने वाली जैसे पिछले ओला के मॉडल्स में आई थी। सो, और ये आपको जो वोल्फ मिल रही है ये आपको मिल रही है सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की। सो, पाँच हज़ार एक्स्ट्रा दे के आपको आधा किलो वाट की एक्स्ट्रा बैटरी मिल रही है, क्योंकि जॉय की कम जॉय की बाइक में आपको मिलती है one point four kilo watt hour की बैटरी और उसमें मिल रही है आपको टू किलो वाट आवर की बैटरी। तो डेफिनेटली रेंज में थोड़ा इंक्रीज़ मिलेगा। और उसके बाद डिज़ाइन आपको ओला का मिल रहा है, दो दो हेडलाइट मिल रही है अच्छे प्रोजेक्शन वाले। सो, इतना सब कुछ देखने के बाद मैं आपको यही कहूँगा कि आप लेने से पहले एक बार ओला सोच लो। ओला का मैं उसके ऊपर वीडियो भी बनाऊंगा शायद। सो, आप ओला भी ले सकते हो या फिर आपकी जो भी आपको अच्छी लगती है वो आप ले सकते हो। मैं सिर्फ आपको सजेशन दे रहा हूँ। सो जैसे वैसे वोल्फ भी अच्छी है, लेकिन अब कंपटीशन में इतना आगे आ गए हैं सब कुछ, तो अब वोल्फ है यहाँ पर, ओला है यहाँ पर, तो आप डिसाइड कर सकते हो आपको कौन सी लेना है, आपका प्रेफरेंस क्या है, उसके हिसाब से आप ले सकते हो। उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट comment की तरफ। How much cost your scooter bro? So मैंने एक स्कूटर ली थी अब आज से दो मई दो साल पहले, तीस तीस मार्च दो हज़ार बाईस को। उस समय मेरी EV को जो कॉस्ट थी, कॉस्ट मुझे पड़ी थी seventy one thousand rupees. Okay, so seventy one thousand में मैंने वो तब ली थी और अब उसकी प्राइस है लगभग seventy five thousand rupees I think, confirm नहीं पता, यहाँ पर प्राइस आ जाएंगी, इतनी प्राइस अभी चल रही है फ़िलहाल। और उसके बाद हीरो विडा या T V S I cube लो। अच्छा, उन्होंने उनको रिप्लाई किया है कि हीरो विडा या फिर T V S I cube ले लो। सो, मैं आपको एक बताना चाहूँगा कि T V S I cube कभी मत लेना। हीरो विदा फिर भी आप ले सकते हो, लेकिन T V S I cube कभी मत लेना। और ये ऐसा क्यों कह रहा हूँ, इसके ऊपर एक वीडियो भी आने वाला आने वाला है डिटेल में, और आपको शॉर्ट में बता देता हूँ मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि जो टी वी एस की आई क्यूब, टी वी एस वाले जो है ना, वो EV सेल ही नहीं कर रहे, वो सिर्फ अपनी ब्रांड वैल्यू सेल कर रहे हैं EV के नाम पर। उनमें ना तो फीचर है और ना ही डिज़ाइन है, ना ही कुछ, ना ही रेंज है, ना ही फास्ट चार्जिंग है। वो बस ब्रांड वैल ब्रांड के नाम पर कुछ भी सेल कर रहे हैं और लोग भी परचेस कर रहा है। मुझे ये सोच के बुरा लगता है।
उनकी मासूमियत को देखकर। पर अब खैर मैं आपको एक आगे डिटेल में वीडियो आने वाला आने ही वाला है कि आप T V S I cube मत लेना, उसकी जगह बहुत सारे अच्छे अच्छे EV के मॉडल्स है मार्केट में, आप उनमें से कोई भी लेने की सोच सकते हो। और ये भी मेरा आपको डायरेक्ट सजेशन नहीं है, डायरेक्ट आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ कि आप मत लो, आपकी मर्ज़ी, आप ले सकते हो अगर आपको लेना है तो। उसके बाद से आ, अच्छा, इन्होंने नीचे उसके comment किया था, पढ़ना भूल गया, कम से कम प्रॉब्लम आने पर सुनवाई तो जल्दी होगी। ओके हाँ, तो T V S I cube तो मत ही लो, उसमें सुनवाई का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, कुछ भी नहीं पता। हीरो विदा आप ले सकते हो और आपकी इच्छा जैसे। उसके बाद उन्हीं का एक और comment है, बाकी एथर और ओला भी ऑप्शन में है, पसंद हो, पसंद कौन सी है ये देख लो। ये भी आपका अच्छा सजेशन है उनके लिए। और आज का लास्ट comment पढ़ लेते हैं क्योंकि वीडियो भी ज़्यादा लंबा हो जाएगा उसके बाद अगर मैं ऐसे ही पढ़ते रहूँगा तो। और मुझे भी ट्यूशन के लिए जाना है आज, बहुत सारी मतलब शेड्यूल है मेरा। सो नेक्स्ट comment पढ़ते हैं, भाई मुझे ये यही वाला स्क्रैच कार्ड चाहिए। यही वाला स्क्रैच कार्ड इसने comment किया है एम्पियर मैग्नस ई एक्स के ऊपर। इस वीडियो में कौन सा स्क्रैच कार्ड बताया है मैंने, मुझे तो नहीं समझ में आ रहा। आ, मुझे नहीं समझ में आ रहा। तो यही तक इस वीडियो को, इस एपिसोड को हम ख़त्म करते हैं। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अभी जो मैंने इसमें और पिछले वीडियो में, मतलब जितने भी ये क्यू एन ए के वीडियो है, इन सब में जो भी comment के आंसर दिए, जो भी comment के रिप्लाई दिए हैं, वो रिप्लाई मैंने वीडियो में दिए, वो साथ ही साथ मैं उनका रिप्लाई comment सेक्शन में भी दूंगा। क्योंकि अगर कोई न्यू सब्सक्राइबर, न्यू कोई व्यक्ति अगर comment पढ़ने आता है तो उनको उनका क्वेश्चन और उसके आंसर भी वहीं पर मिल जाएंगे, उनको ढूंढना नहीं पड़ेगा कि इस comment का आंसर किस एपिसोड में होगा। तो इसलिए मैं comment में भी उसका आंसर उनको दे दूंगा, जिन्हों जिन्होंने क्वेश्चन या फिर comment किए उनका आंसर, उनका रिप्लाई comment में भी देता रहूँगा और ऐसे वीडियो के सामने भी दूंगा। तो क्या है, वीडियो के सामने मैं डिटेल में बोल सकता हूँ और comment में इतना डिटेल में लिख नहीं सकता हूँ, और लिखा तो भी पढ़ने वाले में उतना इंटरेस्ट नहीं रह जाएगा, इसलिए ये सब कर रहा हूँ। और आज का जो एपिसोड नंबर फाइव है वो यहीं तक एंड करते हैं। I hope आपको अच्छा लगा होगा। और अगर आपके आपने कल का वीडियो नहीं देखा है, कीबोर्ड के, मैकेनिकल कीबोर्ड के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था कुछ अलग टाइप का, मैंने लिया था उसका रिव्यू, और बहुत लंबा वीडियो है, फोर्टी फाइव मिनट्स का है I think. हाँ, तो अगर आपने वो नहीं देखा तो वो भी आप देख सकते हो, अच्छा वीडियो है, देख सकते हो। सो आज के वीडियो में इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।